Hello everybody, this is Rajesh and watching Isha My Studio. दोस्तों कैसे हैं आप लोग? दोस्तों फेस्टिवल स्टार्ट होने वाला है और ऐसे में 43 इंच और 55 इंच की डिमांड बहुत तेज़ी से बढ़ने वाली है और इसकी क्वेरीज भी देखी जा रही है। और जैसे ही नवरात्र स्टार्ट होगा ये इसमें सेल भी बहुत तेज़ी से बढ़ जाएगी, तो आप भी कुछ ना कुछ तो देख ही रहे होंगे। ऐसे ही एक मॉडल की मैं आज चर्चा करने वाला हूँ, ऐसा ही मॉडल मैं रिव्यू करने वाला हूँ। नया मॉडल है सैमसंग का 43 इंच का क्रिस्टल 4K new series का ये H D smart L E D T V है। मॉडल नंबर है U A forty three A U E six five A K X X L. दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाऊँ उससे पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो उसको सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा। दोस्तों सैमसंग का ये 2022 का नया मॉडल है, 43 इंच का ये क्रिस्टल 4K new series का मॉडल है। अ, वीडियो को आगे बढ़ाऊं उससे पहले इसका एक लुक देख लीजिए। देखा दोस्तों आपने सैमसंग का 43 इंच का ये टीवी एच डी आर टेन को सपोर्ट करता है और इसमें क्रिस्टल 4K processor लगा हुआ है जो कि आपको एकदम ट्रू कलर्स देता है। बहुत ही क्रिस्टल क्लियर इमेज आपको दिखाई देती है, प्योर कलर्स आते हैं और कॉन्ट्रास्ट एनहेंसर भी इसमें दिया हुआ है। ये अगर किसी सीन के अंदर अगर कॉन्ट्रास्ट आपको कम लग रहा है तो काफ़ी कॉन्ट्रास्ट को बढ़ा देता है और ये पिक्चर को एनहेंस कर देता है और आप अगर देख करके आपको बिल्कुल भी लगता कि आप कोई पुरानी या कोई ख़राब प्रिंट वाली मूवीज़ देख रहे हैं। दोस्तों अगर आप मूवी देखने के शौकीन हैं तो 43 इंच के सैमसंग के इस टीवी को आप ज़रूर लीजिएगा, क्योंकि इसके अंदर फिल्म मोड दिया हुआ है। फिल्म मोड में क्या होता है कि कलर टोन को ये रिप्रोड्यूस करता है और ब्राइटनेस और, आ, के कॉन्ट्रास्ट को ये बहुत तेज़ी से बढ़ा देता है, जिससे आपको पिक्चर देखने का जो मज़ा है वो अलग ही हो जाता है। दोस्तों सैमसंग की ये टेक्नोलॉजी डायनेमिकली कलर को एनहेंस करता है और इसके डेप्थ और कलर्स को बहुत तेज़ी से बढ़ा देता है, जिससे पिक्चर देखने का एक्सपीरियंस कुछ अलग हो जाता है। 43 इंच के टीवी में ऐसी टेक्नोलॉजी दी हुई है जो कि कलर्स की रेंज को बहुत ही बढ़ा देता है, बहुत ज़्यादा कर देता है, जिससे आपको पिक्चर देखने का एक्सपीरियंस एकदम अलग हो जाता है। दोस्तों जैसा कि आपको पता है इसमें 4K crystal Professor दिया हुआ है जो कि शार्पर क्रिस्पर इमेज कर देता है और क्रिस्टल इमेज दिखाता है आपको और इसकी पिक्चर क्वालिटी को ज़बरदस्त बना देता है। दोस्तों सैमसंग के 43 इंच के इस टीवी में डॉल्बी डिजिटल प्लस साउंड दिया हुआ है। पिक्चर क्वालिटी के साथ साथ में अगर साउंड क्वालिटी अच्छी ना हो तो पिक्चर देखने का मज़ा ही नहीं आता है, क्योंकि ये फिल्म के लिए ज़्यादा इस पे फोकस किया गया है, तो डॉल्बी डिजिटल प्लस तो इसमें होना ही था।
इससे दोस्तों आप थ्री डी साउंड इफेक्ट का मज़ा ले सकते हैं और मल्टी चैनल ऑडियो को भी आप ड्राइव कर सकते हैं, 360 सिनेमेटिक ऑडियो ले सकते हैं। इससे आपको साउंड चारों तरफ से ऊपर से भी आता हुआ महसूस होता है। एडेप्टिव साउंड होने से ये साउंड क्वालिटी को ट्यून्ड कर देता है, कहीं पे कम या ज़्यादा होता है तो उसको बैलेंस कर देता है, उसको ऑप्टिमाइज़ कर देता है। इससे आपको फिल्म मोड में जब आप मूवी देखते हैं तो बिल्कुल भी थिएटर का फील होता है। जैसे कि दोस्तों आपको पता है सैमसंग में क्यू symphony technology आती है। इसमें ऐसे स्पीकर होते हैं, साउंड बार स्पीकर होते हैं जो कि आपको एक 360 सराउंड साउंड इफेक्ट देते हैं, जिससे आपको म्यूज़िक सुनने का और ऑडियो सुनने का बहुत ही ज़बरदस्त मज़ा आता है। दोस्तों 43 इंच के सैमसंग के इस टीवी में बहुत सारी ऐसे असिस्टेंट्स मिलते हैं जिससे आप बहुत कुछ कर सकते हैं। इसमें आपको बिल्ट इन गूगल असिस्टेंट मिलता है, एलेक्सा मिलता है, बिक्सबी मिलता है और आप इसके थ्रू बहुत सारे फीचर्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। आइए एक एक करके आपको बताता हूँ। दोस्तों अगर आपको कुछ ओ टी टी पे सर्च करना है तो आप अपनी मनपसंद चीज़ों को सर्च कर सकते हैं, उसको लाइव देख सकते हैं और आप शोज़ वगैरह भी देख सकते हैं। तो दोस्तों सैमसंग के 43 इंच के इस नियो टेक्नोलॉजी वाले टीवी के बारे में कुछ और चीज़ें बता देता हूँ। जैसे कि इसको सैमसंग इंडिया प्राइवेट लिमिटेड ने बनाया है 2022 का, तो ये मॉडल है ही। इसके अंदर इंटरनल मेमोरी की बात करें तो इसके अंदर आठ जी बी इंटरनल मेमोरी है। ये थोड़ा सा आपको कम लग सकती है क्योंकि दूसरे ब्रांड्स में जो आपने देखा होगा कि सोलह जी बी की इंटरनल मेमोरी मिलती है और दो जी बी रैम तो मिलता ही है। इसमें आठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज मेमोरी है और डेढ़ जी बी आपको रैम इसमें आपको मिलेगी। ऑपरेटिंग सिस्टम इसमें टाइजन है जैसा कि सैमसंग ये देता है। और हार्डवेयर इंटरफेस की बात करें तो U S B H D M I का इस्तेमाल किया गया है। Crystal Professor फोर के है, इसमें एन टी एस सी दिया हुआ है, टेन मिली सेकेंड का रिस्पॉन्स टाइम है और रेजोल्यूशन इसका फोर के तो है ही। इसके खास फीचर्स में दोस्तों आपको वॉइस असिस्टेंट मिलता है, स्मार्ट रिमोट मिलता है, universal guide, PC mode, screen mirroring आपको इसमें मिल जाती है। स्क्रीन मिररिंग से आप मोबाइल के कंटेंट्स को अपने टीवी पे शेयर कर सकते हैं और टैप प्रीव्यू आपको इसमें मिलता है। Crystal processor four K Tizen supported, आप इसको इसमें जो आपको एप्लीकेशन सपोर्टेड मिलती है वो Netflix, Amazon Prime Video, Sony Liv, Zee five और यूट्यूब जैसी एप्लीकेशंस को आप इसको एसेस कर सकते हैं। और दोस्तों इसके साथ में क्या-क्या मिलता है वो बता देता हूँ। इसके साथ एलईडी टीवी मिलता है, टू टेबल स्टैंड मिलते हैं, वन मैनुअल बुक मिलती है, वारंटी कार्ड मिलता है और एक रिमोट कंट्रोल मिलता है। दोस्तों इसके रिमोट में वन क्लिक से X Y Z play store आप चला सकते हैं, सोनी लिव चला सकते हैं, गूगल असिस्टेंट आप इस्तेमाल कर सकते हैं और वॉइस असिस्टेंट इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये रिमोट के अंदर ही अलग से बटन इसके दिए हुए हैं। और दोस्तों वीविंग एंगल की बात करें तो 178 डिग्री इसका वीविंग एंगल है, यानी कि आप बहुत साइड से भी जाकर के इसकी पिक्चर क्वालिटी को चेक करेंगे तो बिल्कुल भी पिक्चर में फ़र्क नहीं आता है।
और दोस्तों इसका जो एस्पेक्ट रेशियो है वो सिक्सटीन इस टू नाइन है और ये हाई ब्राइटनेस है। दोस्तों इमेज कॉन्ट्रास्ट रेशियो की बात करें तो four thousand is to one है और ये supported image type G I F J P G को सपोर्ट करता है। रेजोल्यूशन की बात करें तो three eight four zero into two one six zero का पिक्सल रेशियो है, जैसा कि ये फोर के टी वी बताया गया है। और M P three audio W M A को सपोर्ट करता है। डॉल्बी डिजिटल प्लस आपको इसमें मिलता है, जैसा कि मैं डिटेल में इसके बारे में आपको बता चुका हूँ। 20 वाट के इसमें स्पीकर लगे हुए हैं जो कि ज़बरदस्त साउंड देते हैं। और दोस्तों जैसे कि इसमें 20 वाट के स्पीकर्स दिए हुए हैं जो कि बहुत ही ज़बरदस्त साउंड पैदा करते हैं। और इसका जो रिफ्रेश रेट है, पैनल का रिफ्रेश रेट है 50 हज़ार है। और दोस्तों कनेक्टिविटी की बात करें तो इसमें आपको वाईफाई, यूएसबी, इथरनेट और एचडीएमआई जैसे कनेक्शन आपको मिलते हैं। और दोस्तों 43 इंच के इस टीवी को आप मैक्सिमम कितना दूरी तक से देख सकते हैं तो आपको बता दूं कि मैक्सिमम जो दूरी है वो 9 फीट है। और दोस्तों इसको आप वॉल माउंट भी कर सकते हैं और टेबल टॉप भी कर सकते हैं, जैसा भी आपको सुविधाजनक हो वैसा आप इसको लगा सकते हैं। और दोस्तों 7 किलो 400 ग्राम के इस वेट के टेलीविज़न का जो प्रोडक्ट डायमेंशन है वो 7.8 centimetre into 96.3 centimetre into 56.2 centimetre है। और दोस्तों इस टीवी को अगर सोनी के 43 इंच के TV forty three X seventy five K से अगर कंपेयर करें, प्राइस की बात करें तो इसमें 47,990 में ये मिल रहा है सोनी का टीवी। और सैमसंग का जो ये टीवी है 33,490 में आपको मार्केट में अवेलेबल हो जाएगा। और आप अपनी बजट के हिसाब से, अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से उसको ले सकते हैं। नो डाउट सैमसंग की पिक्चर क्वालिटी भी जो है इस प्राइस में जो मिल रही है वो ज़बरदस्त है और जो फीचर्स इसमें मिल रहे हैं वो क्या कहने। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा, ये टीवी आपको कैसा लगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इंस्टाग्राम और फेसबुक पे हमें फॉलो कर लीजिएगा। इसी के साथ अगले वीडियो तक के लिए अब मुझे इजाज़त दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।